हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Bahuguna Classes में। आज का वीडियो भी वन आरक्षी यानी कि forest guard exam से संबंधित है। आजकल उत्तराखंड राज्य की विशेष खबर तो यही बनी हुई है, जिसमें कि पूरा उत्तराखंड राज्य दो भागों में बटा हुआ है। एक तरफ सरकार हो गई और एक तरफ बेरोजगार संघ खड़ा है। यह स्थिति क्यों आई है सभी जानते हैं। मुद्दे की बात पर आते हैं तो ट्रिपल एस सी ने 17 तारीख को, 16 तारीख को ये एग्जाम हुआ था और 17 तारीख को शाम को यह प्रेस विज्ञप्ति जारी की। इसमें क्या बताया गया है, वन आरक्षी भर्ती के संबंध में सोशल मीडिया में प्रकाशित अभिलेख समाचारों के संबंध में ट्रिपल एस सी द्वारा जो एक्शन लिया गया वह यह है कि अनुक्रमांक इतने की ओ एम आर सीट की इमेज व्हाट्सएप पर सर्कुलेट हुई थी, जो कि इस नंबर से है और वह हरबर्टपुर का निवासी है। दोस्तों आपको बता दूं, इतनी डिटेल तो हम 16 तारीख को ही निकाल चुके थे कि वह जसपाल सिंह नाम का व्यक्ति है और उसका सेंटर एस एल वी में पड़ा हुआ था। ट्रिपल एस सी का कहना है कि वह इमेज 4 बजे ली गई थी और 8 बजे उसको जसपाल शर्मा के द्वारा ही अपलोड किया गया था। ओके, दूसरा ट्रिपल एस सी का कहना है 41 से 49 तक कुल 9 प्रश्न जो है ओ एम आर सीट के एक छोटे से अंश की इमेज दिखाई जा रही है और इसमें एक व्यक्ति का हाथ है। यह इमेज भी सभी तक पहुंच चुकी होगी। यह इस मोबाइल नंबर से है और तीन बजकर तीन सेकंड पे अपलोड की गई है। 2 से और 4 बजे तक पेपर चल रहा था और ये इमेज 3 बजे व्हाट्सएप से अपलोड की गई। जब इस सम-, अ, नंबर की पुष्टि की गई तो ट्रू कॉलर यानी कि कोई साइबर सेल नहीं, कोई कुछ नहीं, ट्रू कॉलर तो कुछ भी नाम दे देता है। ट्रू कॉलर पे जब ट्रिपल एस सी ने ये नाम सर्च किया तो फेकिंग न्यूज़ दे रहा है और इस बात पर ट्रिपल एस सी का कहना है कि यह कोई गंभीर मामला नहीं है। आयोग ने समस्त तथ्यों को देखते हुए, समस्त तथ्य उसने 17 तारीख को ही देख लिए थे। ओके, यह निर्णय लिया कि प्रथम दृष्टया ये मामले गंभीर प्रकृति के नहीं लगते। मतलब ट्रिपल एस सी 17 तारीख को ही यह कह देता है कि यह मामले गंभीर नहीं हैं। यह सीधा-सीधा उत्तराखंड के 1 लाख अभ्यर्थियों के साथ धोखा है। जब ट्रिपल एस सी ने यह बयान दे दिया कि यह मामले गंभीर नहीं हैं तो साइबर सेल की जांच करवाने की मांग, साइबर सेल की जांच क्यों करवाई जा रही है जब उसका यही कहना है। यानी कि 17 तारीख से ही ट्रिपल एस सी की मंशा यह बन चुकी थी कि यह पेपर दोबारा नहीं करवाना चाहिए। अब 20 तारीख को एक और संवाद आया। यह 20 तारीख का कार्यालय ज्ञाप है। इसमें forest guard भर्ती परीक्षा में मोबाइल फ़ोन का उपयोग कर ओ एम आर सीट की फ़ोटो लेने उसे सोशल मीडिया पर अपलोड करने, जो जसपाल शर्मा हैं उनके खिलाफ क्या एक्शन लिया गया, यह तो तत्काल एक्शन ले लिया गया। तो इसमें बताया गया है कि जसपाल शर्मा अनुक्रमांक इतना इतना को कार्यालय में बुलाकर उनसे लिखित माफ़ी मांगी गई और उन्हें तीन साल के लिए ट्रिपल एस सी एग्जाम से डिबार कर दिया गया। कल यानी इतवार को, संडे को एक और संवाद आया जो कि लिखा हुआ है तेईस तारीख को उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष की ओर से। अभी तक जो बयान आ रहे थे वह संतोष बडोनी जो सचिव हैं उनकी तरफ से आ रहे थे। अब जो बयान है आपको बता दूं, एस राजू जो अध्यक्ष हैं इस समय ट्रिपल एस सी के, उनकी तरफ से बयान है। तो इसमें भी जब मैंने पूरा लेख पढ़ा तो बातें सब घुमा फिरा के बोली गई हैं कि छियासठ एग्ज़ाम करवा दिए हैं, 2015 में आयोग ने शुरू किया था, ये हमारे मतलब की कोई भी बात नहीं है एग्ज़ाम से संबंधित। जो इसमें मुद्दे की बात बोली गई वो बिल्कुल बीच में बताई गई है। देखिए यहाँ से पढ़, पढ़ना शुरू करें तो इस परीक्षा को कुछ समाचार पत्रों ने पहले दिन ही घोटाला बता दिया था। वह जनप्रतिनिधियों ने कहा कि पेपर लीक हो गया था। अब तक इस मामले की जो जांच हुई है उससे यह स्पष्ट हो गया है कि पेपर लीक नहीं हुआ था। दो से और चार बजे पेपर की दूसरी शिफ्ट चल रही थी और व्हाट्सएप पर कुछ क्वेश्चंस, नौ क्वेश्चंस सर्कुलेट हो रहे हैं और ट्रिपल एस सी का कहना है कि पेपर लीक नहीं हुआ था, बल्कि कुछ अभ्यर्थियों को नकल कराने का प्रयास किया गया है। इसका वास्तविक स्वरूप क्या रहा यह हमारी जांच एजेंसियों की जांच के बाद ही स्पष्ट होगा। यह एक सीमित नकल का मामला लगता है व इसके लिए वर्तमान में परीक्षा को रद्द करने का कोई औचित्य नहीं है। आपको पहले भी बता चुका हूं कि सरकार की और ट्रिपल एस सी की मंशा सत्रह तारीख यानी कि एग्जाम के बाद जब इमेजेस सर्कुलेट हो रही थी उसी समय से यह बन चुकी थी कि एग्जाम रद्द नहीं करवाना चाहिए, और आज भी तेईस तारीख को भी उनका यही कहना है। मैं अपील करना चाहता हूं कि परीक्षा जैसे गंभीर विषय पर अभ्यर्थी अभ्यर्थी क्यों भ्रामक ना हो। जब इमेज तीन बजे सर्कुलेट हो रही है, नौ क्वेश्चंस, आपका यह कहना है ट्रू कॉलर उसे फर्जी समाचार बता रहा है, यह तो कोई जांच नहीं हुई। और यदि आपको जांच करवानी है तो सीबीआई जांच करवाइए जिससे कि सब अभ्यर्थी संतुष्ट हों। यह सरासर एक लाख अभ्यर्थियों के साथ खिलवाड़ का एक मामला है। आप सभी को पता है कि उत्तराखंड में बेरोजगार संघ और कई तरह के संगठन एकजुट होकर आंदोलन कर रहे हैं। जी हाँ, स्पष्ट है कि उनका आंदोलन करना जायज़ है। यदि सरकार अभ्यर्थियों के बारे में, बेरोजगारों के बारे में थोड़ा भी सोचे तो वह इस मामले की सीबीआई जांच करवाए। Thank you so much. इस वीडियो में इतना ही, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।